Hello friends, welcome to Step Up IAS and we are going to start our news analysis. तो The Hindu एंड PIB के जुड़े हुए जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं उसको हम लोग फॉलो करने जा रहे हैं। ट्वेंटी फ़िफ्थ जुलाई है आज और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सबसे पहला न्यूज़ है, फ्रंट पेज पर है The Hindu में, Supreme Court pulls up centre for its delay in appointing a Lokpal. जैसा कि हम लोग जानते हैं काफ़ी दिनों से डिबेट चल रहा है लोकपाल के ऊपर और अब सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है कि please try to do it earlier, एक लोकपाल का गठन होना चाहिए, अपॉइंट किया जाना चाहिए सेंटर में। तो अभी हम सारी बातें करेंगे लोकपाल से जुड़े हुए। एक ओवरव्यू देख लेते हैं कि किस तरीके का हिस्टोरिकल डेवलपमेंट रहा है लोकपाल बिल को लेकर के। आपको याद होगा काफ़ी बड़ा आंदोलन भी हुआ था इसके लिए, अन्ना हजारे जी का नाम सामने आया था इसमें, उन्होंने काफ़ी बड़े लेवल पर पूरा आंदोलन किया था लोकपाल के इस्टेब्लिशमेंट के लिए। तो देखिए, सबसे पहले 1963 में प्रपोज किया गया था लॉ मिनिस्ट्री के द्वारा अम्बुड्समैन का आइडिया, ठीक है, कि ऐसा कुछ होना चाहिए इंडिया में 1963 में। उसके बाद 1966 में जब फर्स्ट एआरसी रिपोर्ट आई तो उन्होंने भी रिकमेंड किया कि कुछ ऐसे इंडिपेंडेंट अथॉरिटीज़ होने चाहिए सेंटर में और साथ ही साथ स्टेट लेवल पर जो इन कंप्लेंट्स को सुन सके। पहले तो मैं फ्रेशर्स के लिए एक बात बता देती हूँ कि आखिर लोकपाल का क्या काम है और क्यों इतना डिबेट चल रहा है। देखिए, लोकपाल का काम होगा करप्शन से जुड़े हुए सारे मामलों का जायज़ा लेना और उसको ख़त्म करना, ठीक है, मतलब पूरा सिस्टम क्लीन रहे उसके लिए ये लोग काम करेंगे। तो लोकपाल सेंट्रल लेवल पर काम करने वाला है और लोकायुक्त स्टेट लेवल पर काम करने जा रहा है। तो अभी ये हम डेवलपमेंट को देख रहे हैं किस तरीके का हिस्टोरिकल डेवलपमेंट रहा, कब किसने किसने रिकमेंड किया है। देखिए, ये जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर क्वेश्चन आता है लोकपाल से जुड़ा हुआ तो आपको ये पूरा हिस्ट्री लिखना होगा वहाँ पर अपने आंसर राइटिंग में, ये आपके आंसर को वेटेज देगा। तो फर्स्ट 63 की बात की हमने, फिर 66 में एआरसी रिपोर्ट आई, उन्होंने भी कहा और इन्होंने एग्जैक्टली यही कहा था कि दो अथॉरिटी होनी चाहिए, सेंटर पर अलग और स्टेट पर अलग। उसके बाद 68 में फिर से लोकपाल बिल को इंट्रोड्यूस किया गया पार्लियामेंट में, यानी कि पार्लियामेंट में ये खबर कब आई, 68 में प्रॉपरली बिल पेश किया गया, बट इसको पास नहीं किया गया। और अभी और इस तरीके से 1968 से 2011 तक ये कसमकश चलता रहा और बिल को प्रपोज किया जाता रहा, रिजेक्ट किया जाता रहा। फिर 2002 में the constitution review commission headed by M N Venkatachaliah, याद रखिएगा ये कमेटी बनाई गई थी। एम एन वेंकटचलैया का नाम अगर आता है तो याद रखिए लोकपाल बिल को ही चेक करने के लिए और लोकपाल का गठन किस तरीके से होना चाहिए, क्या होना चाहिए, इस पर रिव्यू करने के लिए ये कमेटी बनाई गई थी। इसका नाम बिल्कुल याद रखें, 2002 में बनाया गया था। इसके बाद लोकपाल और लोकायुक्त अपॉइंट किए जाने चाहिए, इन्होंने ऐसा रिकमेंडेशन दिया। It also recommended that the Prime Minister be kept out of the Lokpal's ambit. हालांकि इन्होंने ये कहा कि प्राइम मिनिस्टर को लोकपाल के एम्बिट से बाहर रखा जाना चाहिए, मतलब चूंकि प्राइम मिनिस्टर एक बहुत बड़ी अथॉरिटी है, बहुत रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है, तो उनको इस कैटेगरी में नहीं लाया जाना चाहिए। इसके बाद 2005 में सेकेंड एआरसी की रिपोर्ट आई और इन्होंने भी रिकमेंड किया कि हाँ लोकपाल का एस्टेब्लिशमेंट होना चाहिए बिना किसी डिले के। तो दो एआरसी रिपोर्ट हमने देखी। एआरसी रिपोर्ट फ़र्स्ट जो आई थी उसमें भी ये कहा गया कि लोकपाल का गठन होना चाहिए, साथ ही साथ स्टेट लेवल पर भी इसका गठन होना चाहिए। इसके बाद 2005 में सेकेंड एआरसी की रिपोर्ट आई और उसमें भी ये कहा गया कि बिना किसी विलंब के इस लोकपाल का गठन होना चाहिए। 2013 में लोकपाल एक्ट 2013 सामने आया, पार्लियामेंट के द्वारा इसको पास कर दिया गया finally. And 2016 Lok Sabha agreed to amend the 2013 act. हालाँकि कुछ दिक्कतें आई 2013 के एक्ट में और फिर उसको अमेंड करने की बात चलने लग गई और 2016 में लोकसभा अग्री हो गया कि हाँ इसको दो 2013 वाले एक्ट में कुछ बदलाव किया जा सकता है। तो एक्ट बनने के बाद क्या प्रॉब्लम सामने आई, क्यों नहीं ये गठन हो पाया? Because कुछ टाइम तक तो ये कहा जाता रहा कि वहाँ पर लोग जो लीडर ऑफ अपोजिशन है लोकसभा में वो है ही नहीं, जिसकी वजह से ये इसका गठन नहीं हो पा रहा। अभी हम लोग देखेंगे कि इसका कॉम्पोजिशन क्या होता है तो आपको समझ में आ जाएगा। हालाँकि आपको अभी 1963 से लेकर के 2016 तक का पूरा हिस्ट्री क्लियर हो जाना चाहिए लोकपाल को लेकर के, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये हिस्ट्री है। अब आइए थोड़ा कॉम्पोजिशन देख लेते हैं। सबसे पहले लोकपाल सेंट्रल लेवल को गवर्न करेगा, याद रखिएगा, जो जितने भी गवर्निंग बॉडीज होती है सेंट्रल लेवल पर उसके लिए लोकपाल का गठन होगा और जो लोकायुक्त है वो स्टेट लेवल पर बनाया जाएगा। अब देखते हैं इसका कंपोजिशन क्या है या इसके कुछ फीचर्स क्या क्या हैं। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पे याद रखना है कंपोजिशन। लोकपाल में एक चेयरपर्सन के साथ एट मेंबर्स होते हैं, ये पूरा टीम होता है लोकपाल का। एंड इसमें 50% जो जुडिशियल मेंबर होंगे वो S C S Ts, O B C, minority या फिर वुमेन के होने चाहिए, ये फिक्स है। तो ये कैटेगरी भी याद रखिएगा कि 50% तक इसमें जो लोग होंगे वो इन कैटेगरी से आएँगे, वुमेन महिलाएँ होंगी या माइनॉरिटीज़ लेवल से होंगे या एस सी एस टीज़ होंगे। इसके बाद अब मुद्दा ये है कि जो आठ मेंबर होंगे और चेयरपर्सन होंगे उनको कैसे चुना जाएगा, तो एक सिलेक्शन कमेटी बनाई जाएगी, ठीक है। उस सिलेक्शन कमेटी में कौन-कौन होंगे ये भी याद रखिएगा, और इसी की वजह से ये सारा डिले चल रहा है अभी तक। तो सिलेक्शन कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होंगे, speaker of Lok Sabha, leader of opposition in Lok Sabha, chief justice of India या फिर सिटिंग सुप्रीम कोर्ट जज जिसको कि सीजेआई के द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा, और इसके अलावा एक एमिनेंट जूरिस्ट होंगे जिसको नॉमिनेट किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा। तो ध्यान से देखिए कि सभी लोग इसमें इन्वॉल्व हो गए। प्राइम मिनिस्टर तो हैं ही खुद, स्पीकर ऑफ लोकसभा भी हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन अभी तक नहीं है, तो इसकी वजह से इसका नहीं बन पा रहा है। अब आप बोलेंगे कि लीडर ऑफ अपोजिशन तो हैं, राहुल गांधी जी हैं, बट ऐसा नहीं होता है। लीडर ऑफ अपोजिशन के पास प्रॉपर मेजॉरिटी होनी चाहिए, वो कुछ नंबर्स हैं, तो वो कोरम पूरा नहीं हो पा रहा है, इसकी वजह से ये माना जा रहा है कि अभी एब्सेंस है। और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी इसमें आ गए, जिनको आप सुप्रीम अथॉरिटी कह सकते हैं जुडिशियल लेवल, और इसमें प्रेसिडेंट भी आ गए, because अगर प्रेसिडेंट नॉमिनेट कर किसी एमिनेंट जूरिस्ट को तो इसका मतलब है कि इनका भी इन्वॉल्वमेंट इसमें हो गया। तो ये है सिलेक्शन कमेटी, और अब जो सिलेक्शन कमेटी चुनेगी लोगों को वही सारे इसके मेंबर बनेंगे, मेंबर एट मेंबर्स और चेयरपर्सन ऑफ द लोकपाल। तो ये इसका फीचर है, याद रखिएगा। इसके अलावा इसमें कौन सी चीजें हैं, क्या पावर्स हो सकते हैं इनके पास, क्यों इतना हंगामा चल रहा है इसमें, तो लोकपाल के पास ये पावर होगा कि वो इन्वेस्टिगेट करने के लिए किसी भी एजेंसी को बोल सकते हैं। जैसे इनका काम क्या है, करप्शंस के मुद्दों को जांच करना, उन पर पकड़ना, मतलब कौन सी ऐसी अथॉरिटी है, कौन सी पब्लिक बॉडी है जहाँ पर बहुत ज़्यादा करप्शन हो रहा है, किसने अपने प्रॉपर्टी का ब्यौरा कम दिया है, किसके पास ज़्यादा प्रॉपर्टी है, तो ये सारी चीज़ों का ये ध्यान रखेंगे। अब इनके पास ये भी अथॉरिटी है कि ये किसी भी इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को बोल सकते हैं कि आप, जैसे सीबीआई वगैरह को, कि आप केस की जांच करो। इसके बाद Lokpal will cover all categories of public servants. तो यहाँ पे देखिए ये भी एक काफ़ी डिबेटिंग इश्यूज़ है। हमने देखा था कि अभी जो एक कमेटी बनाई गई थी एम एन वेंकटचलैया की, उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर को नहीं आना चाहिए इस एम्बिट में, लेकिन यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि लोकपाल कवर करेगा पब्लिक सर्वेंट्स को, उसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर को भी। तो इस पे काफ़ी ज़्यादा डिबेट चल रहा है, उसको बदलने की बात भी चल रही है। लेकिन इसमें आर्म्ड फोर्सेस नहीं है, ये याद रखिएगा, आर्म्ड फोर्सेस को उसको बाहर किया गया है, लोकपाल के एम्बिट में नहीं आते हैं। और एक और इशू है वो ये कि इसमें आने के बाद लोगों को, जैसे लोकपाल जब बन जाएगा तो लोगों को अपनी प्रॉपर्टी या जितने भी उनके पास चीज़ें हैं प्रॉपर्टी के तौर पे उनको शो करना होगा। और अगर वहाँ पे कोई भी ऐसा करप्ट मीन्स के द्वारा कोई भी प्रॉपर्टी एक्वायर की गई है तो उसमें फिर उनका केस चलेगा लोकपाल के अंतर्गत, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं, टेन्योर फिक्स किया गया है कि सिक्स मंथ्स के अंदर सारा प्रोग्राम हो जाना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन हो जाना चाहिए। तो आप समझ लीजिए कि काफ़ी अच्छा है वैसे तो ये लोकपाल अगर आ जाता है, बन जाता है और इम्प्लीमेंट हो जाता है, तो एक्ट तो हालांकि आ चुका है, तो इससे ये होगा कि थोड़ा सा करप्शन को लेकर के थ्रेट होगा लोगों के मन में, और अभी जितना हम करप्शन देख रहे हैं उसको कर्व करने में थोड़ी तो मदद मिलेगी। और अब नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं, बहुत ही सैड न्यूज़ है, Laos dam collapse displaces 6600 people. मतलब बहुत ही खतरनाक सा ये न्यूज़ है। डिज़ास्टर मैनेजमेंट में आप इसको एसोसिएट कर सकते हैं, केस स्टडी में आप इसको लिख सकते हैं कि किस तरीके से जब हम थोड़ी सी भी लापरवाही कर रहे हैं तो कितना बड़ा डिज़ास्टर क्रिएट हो जा रहा है। और ये नेचुरल डिज़ास्टर नहीं है, ये मैनमेड डिज़ास्टर में आ जाएगा, ठीक है। तो अभी कुछ शाम की बात है जब ये कोलैप्स हुआ डैम और बहुत बुरी तरीके से वहाँ पे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, बहुत सारे लोगों की डेथ हो चुकी है, अभी ये सारा रिपोर्ट आ रहा है। यहाँ पे ध्यान हमें ये रखना है कि अब लाओस जो रीजन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा जोग्राफिकली। बाकी जो डैम कोलैप्स का है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो देखिए लाओस को बैटरी ऑफ एशिया बोला जाता है, ठीक है। मतलब जो इसका स्ट्रेंथ था वही उसी ने इसके लिए एक डिज़ास्टर क्रिएट कर दिया। तो बैटरी ऑफ एशिया क्यों बोला जाता है? बिकॉज लाओस में सबसे ज़्यादा हाइड्रो पावर डैम्स का यूज़ किया जाता है और पावर जनरेट किया जा रहा है। इसके अलावा ये पावर्स को नेबरिंग कंट्रीज़ को भी सेल करते हैं, इस वजह से लाओस को बैटरी ऑफ एशिया बोला जाता है। हालांकि बहुत पुअर कंट्री है और साथ ही साथ लैंड लॉक भी है, लैंड लॉक कंट्री है। देखिए इसके इमेज में आपको दिखेगा, ये है लाओस का रीजन। और ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन-कौन से और कंट्रीज से इसका बॉर्डर टच होता है। तो एक तरफ म्यांमार है, इधर वियतनाम है और ये चाइना से भी टच करता है। इसके अलावा थाईलैंड है, कंबोडिया, इन सारे रीजन से ये टच करता है, ठीक है, इसका बॉर्डर टच करता है, तो ये बिल्कुल याद रखिएगा। लैंड लॉक्ड है, हालाँकि डिजास्टर बहुत बड़ा है बट वो मैनमेड है, नेचुरल नहीं है, तो वो डैम कोलैप्स हो गया, इसकी वजह से इतना बड़ा नुकसान वहाँ पर हुआ है। और blow to the battery of Asia plans, ये क्या है? तो देखिए डैम्स बहुत ही क्रूशियल पार्ट है वहाँ की इकोनॉमी का, आप समझ सकते हैं, क्योंकि वो लोग अगर सेल करते हैं हाइड्रो पावर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करके, तो जाहिर सी बात है कि बहुत बड़े लेवल पर वहाँ पर डैम्स होंगे। लेकिन इसका मतलब ये था कि यहाँ पे थोड़ी सतर्कता तो रखनी चाहिए थी। अब आप इस न्यूज़ को इंडिया से कैसे एसोसिएट करें, क्वेश्चन बिल्कुल बन सकता है कि जिस तरीके से ये डिज़ास्टर देखा गया लाओस में, क्या इंडिया भी कुछ मिटिगेशंस को इंडिया को अपनाना चाहिए, या क्या इंडिया के जो स्टेप्स हैं रिहेबिलेशंस को लेकर के वो कैसे हैं। तो आप इसके लिए कुछ और एक न्यूज़ याद रखें, एक डैम रिहेबिलेशन प्रोग्राम है इंडिया का, जिसमें कि वर्ल्ड बैंक फंडिंग कर रहा है, और इसमें जितने भी डैम्स हैं, पुराने डैम्स की हालत ख़राब हो चुकी है, उसको दोबारा से रिहेबिलिएट किया जाएगा, मतलब ठीक किया जाएगा। इसके अलावा अगर आप बात करें टिहरी डैम की, तो ये सारे ऐसे डैम हैं जो कि बहुत बड़े-बड़े डैम हैं, और गलती से अगर वो कोलैप्स होता है तो हमारा पूरा का पूरा रीज़न जो है वो साफ़ हो जाएगा। तो इतना ख़तरनाक हो सकता है ये, आप इन न्यूज़ से पता लगा सकते हैं। तो क्वेश्चंस बिल्कुल बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट इशू हो गया अब ये, तो ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि बैटरी ऑफ एशिया तो है जो इसकी इकोनॉमी को स्ट्रेंथन कर रहा था, वही कहीं ना कहीं डिजास्टर भी क्रिएट कर गया। Once isolated South East Asian countries, one of the world's few remaining communist state. तो याद रखिए कि ये जो लाओस वाला रीज़न है वो कम्युनिस्ट स्टेट है। और एक और रीज़न है यहाँ पे अटापेउ, याद रखिए अटापेउ पूछा जा सकता है कि न्यूज़ में था ये कहाँ पर है, तो ये यहीं पर है, लाओस में ही है, लेकिन इसका बॉर्डर वियतनाम और कंबोडिया से टच होता है। तो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि लाओस का बॉर्डर कौन-कौन सी कंट्री से टच होता है। और यहीं पर एक डैम है सैडल डैम डी, और ये इस पूरे सीरीज़ का पार्ट है। इसकी ये जो डैम कोलैप्स हुआ है एक सब्सिडरी डैम था, और इसके ही साथ एक और भी डैम बन रहा है सैडल डैम करके, और साउथ कोरिया के द्वारा इसको डेवलप किया जा रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी बातें हमें यहाँ से पता चलेंगी। डिजास्टर मैनेजमेंट के काफ़ी अच्छे केस स्टडी आपको मिल जाएँगे, आप इस एग्जाम्पल के तौर पे वहाँ पे लिख सकते हैं। हालाँकि न्यूज़ तो बहुत बुरा है ये, और बिल्कुल प्रिपेयर कर लें कि इंडिया के पास भी कौन-कौन से मिटिगेशंस होने चाहिए, अगर ऐसा कोई खतरा हमारे सामने भी है तो बहुत आवश्यक है कि हम उस पर ध्यान दें। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, एंटी ग्राफ्ट अमेंडमेंट बिल। तो लोकसभा में अभी पास कर दिया गया है prevention of corruption amendment bill 2018। और ये बिल क्या बताता है? ये बिल उनको पनिश करेगा जो ब्राइब्स देते हैं और जो ब्राइब्स लेते हैं, यानी दोनों को पनिश करने के लिए ये बिल लाया गया है, एंटी ग्राफ्ट अमेंडमेंट बिल। यानी ना तो अब आप घूस दे सकते हो और ना ही आप ले सकते हो, मतलब जो गिवर्स हैं उनको भी पनिश किया जा रहा है। बहुत ही अच्छा स्टेप है ये। और जो टेकर्स हैं उनको तो पनिश पहले भी किया जा रहा था। The bill provides for Jail term of three to seven years, तीन से सात साल तक की सज़ा होगी इसमें। एंड बिसाइड्स फाइन, फाइन तो देना ही पड़ेगा to those convicted of taking bribes and those offering illegal gratification. तो यहाँ पे इस इमेज के माध्यम से आप देख सकते हैं कौन-कौन से बदलाव लाए गए हैं, क्या-क्या चीज़ें नई हैं। ब्राइबरी की बात करें तो सज़ा का प्रावधान रखा गया है, सात साल तक का टेन्योर फिक्स कर दिया गया है, तीन से सात साल तक का जब जिसकी सज़ा होगी। And except when one is forced to give a bribe but it should be reported within the seven days. मतलब अगर गलती से, यहाँ पे हर चीज़ का ध्यान रखा गया है, जैसे अभी हमने देखा कि, अ, ब्राइब देने वाले को भी पकड़ा जा रहा है, तो यहाँ पे ये लिखा है कि अगर आपको फोर्स किया गया है बहुत बुरी तरीके से तो आप रिपोर्ट करो, विद इन सेवन डेज आपको रिपोर्ट करना पड़ेगा और फिर उस पर एक्शन लिया जाएगा। Bribe is termed undue advantages and defined as a gratification other than the legal remuneration. तो यहाँ पे डिफाइन किया गया है ब्राइब को पूरी तरीके से कि क्या ब्राइब मीन्स होगा, और इसमें स्पेशल कोर्ट को भी प्रपोज किया गया है कि एक प्रॉपर स्पेशल कोर्ट भी इसके लिए बनाया जा सकता है अगर, अ, केसेस को सुनना हो तो उसके लिए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसको ध्यान में रखेंगे। अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। Ban on entry of women in Sabarimala is patriarchal, Supreme Court. Supreme Court ने एक बार फिर से सबरीमाला पे कहा है। तो ये न्यूज़ हम बार-बार क्यों देख रहे हैं? आपको लगता होगा रोज़ रोज़ हम एक ही न्यूज़ देखते हैं, बट हमेशा हमें नए फैक्ट्स मिलते हैं। फ्रेंड्स, आपको अभी से ही ये समझना पड़ेगा कि अगर आप आंसर राइटिंग शुरू करना चाह रहे हैं तो आपको इन सबको इकट्ठा करना पड़ेगा। मैंने कल बताया था कि आप एक अपना फैक्ट फाइल तैयार करें जिसमें आप इन चीज़ों को, जो चीज़ें प्रीलिम्स में नहीं पूछी जाएंगी उसको आप मेंस के लिए तैयार करें, और जो प्रीलिम्स में पूछा जाएगा वो तो क्लियर है ही। तो यहाँ पे सबरीमाला टेम्पल के बारे में प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, लेकिन ये जो स्टेटमेंट है इसका यूज़ हम लोग मेंस में कर सकते हैं। एक चीज़ और बताना चाहती हूँ कि आंसर राइटिंग में कभी भी आपको डायरेक्ट नहीं बोलना होता है, आपको हमेशा किसी का सहारा लेना होता है। तो वहाँ पे अगर आपको ये बताना हो, जस्ट सपोज केस स्टडी में ही आ जाता है कि जो एंट्री ऑफ वुमेन है इसको बैन किया गया है, तो हो सकता है कि ये कल्चरल इशू हो, आप इसको कैसा समझते हो। तो आप यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का हवाला दे सकते हो कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कल्चरल इश्यूज तो अपना ठीक है, ये कहीं ना कहीं हमारे पेट्रियार्कल सोसाइटी को शो कर रहा है कि किस तरीके से डोमिनेंट सोसाइटी है बाय द मेल, और इस वजह से ही वुमेन की एंट्री इसमें बैन की जा रही है। थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं, अ, सबरीमाला का, प्रीलिम्स का फैक्ट्स देख लेते हैं। तो पेरियार टाइगर रिजर्व के लोकेशन में आता है ये सबरीमाला टेम्पल, और, अ, इसका लोकेशन है केरला। केरला में आता है सबरीमाला टेम्पल, और एक ऐसा, अ, टेम्पल है ये जहाँ पे कि सबसे ज़्यादा अमाउंट में लोग आते हैं, पिलग्रिमेज आते हैं। 45 टू 50 मिलियन डिवोटीज इसमें आते हैं, जबकि इसमें वुमेन बैन है। अगर वुमेन की एंट्री हो गई तब तो फिर सही रहेगा ना, और भी ज़्यादा बढ़ जाएँगे लोग इसमें। तो 10 से 50 साल तक की महिलाओं को इसमें बंद किया गया है, बैन किया गया है, वो नहीं जा सकती हैं। लेकिन अब जैसा कि इश्यूज उठ रहा है तो अभी बहुत जल्दी ही है कि लोगों को अलाउ कर दिया जाएगा। अब अगला न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बांदीपुर की एक रिपोर्ट आई है, बांदीपुर टाइगर रिजर्व आपने सुना होगा, रोड किल्स कम्स डाउन। तो रोड किल्स कम हुए हैं, मतलब जो जानवर वगैरह मर जाते थे ट्रैफिक की वजह से, उसमें काफ़ी कमी देखने को मिली है। और ऐसा माना जा रहा है कि नाइट ट्रैफिक को बैन करने की वजह से इतना अच्छा रिपोर्ट हमारे सामने आया है। तो इसको आप प्रोटेक्शन प्रिजर्वेशन अगर आता है टाइगर रिजर्व का या फिर नेशनल पार्क्स का, तो वहाँ पर आप इस रिपोर्ट को लिख सकते हैं। इस बैन को 2009 में किया गया था, मतलब नाइट ट्रैफिक बैन को 2009 में इंट्रोड्यूस किया गया था टाइगर रिजर्व्स में। और लेकिन अगर हम डाटा पहले का देखें कि ऐसा क्यों स्टेप लिया गया, तो 2004 से 2009 तक टोटल 93 वाइल्ड लाइफ डेथ हो चुकी थी, इसकी वजह से ये स्टेप लेना पड़ा था। और अब अगर अभी का रिपोर्ट देखेंगे 2010 से 2018 तक का, तो सिर्फ 34 ऐसे डेथ सामने आए हैं। तो, तो काफ़ी डिक्लाइन हुआ है ये नंबर। और इसके लिए अब इम्पॉर्टेंट हो जाता है बांदीपुर टाइगर रिजर्व कि ये कहाँ पर है, इसका क्या लोकेशन है। तो देखिए बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो है ये एक नेशनल पार्क भी है, इसको नेशनल पार्क स्टैब्लिश किया गया था 1974 में और बाद में इसको प्रोजेक्ट टाइगर के माध्यम से टाइगर रिजर्व बना दिया गया। लोकेशन याद रखें ये कर्नाटका में है। पूछा डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि बांदीपुर नेशनल पार्क कहाँ पर है, ये कर्नाटका में है। और यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि इस राज्य में यानी कर्नाटका में हाईएस्ट पॉपुलेशन है टाइगर की। It is one of the premier tiger reserve in the country along with the adjoining Nagarhole national park. तो नागराहोल नेशनल पार्क को भी ये मिला हुआ है। आप इसका लोकेशन देखिए, कर्नाटका में है ये। और अब इंस्टीट्यूशनल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं, पर्सनल गाइडेंस की बात कर लेते हैं। अगर कोई स्टूडेंट है जो 2018 का भी मेंस लिख रहे हैं और गलती से अगर इस वीडियो को उन्होंने देख लिया हो तो वो हमें अप्रोच कर सकते हैं आंसर राइटिंग की ट्रेनिंग के लिए, ठीक है। और अभी हम लोग प्रॉपर फोकस कर रहे हैं, आप पर इंडिविजुअल फोकस करते हैं, टाइम मैनेजमेंट सिखाया जा रहा है और इंटेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है। तो देखिए आंसर राइटिंग बहुत बड़ा अहम रोल प्ले करता है यूपीएससी के सिलेक्शन में, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस पर ध्यान दिया जाए। तो हम लोग छोटी सी कोशिश कर रहे हैं कि पर्सनली गाइड करके आपको ट्रेन कर सके आंसर राइटिंग के लिए, आपके टाइम मैनेजमेंट के लिए। अगर कुछ लोग कोचिंग कर चुके हैं, उनको लग रहा है कि आवश्यकता है किसी मेंटोर की, किसी कोच की, तो वो बिल्कुल अप्रोच कर सकते हैं। हमारे पास ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो अदर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के हैं, इस प्रोग्राम को उन्होंने ज्वाइन किया है और डिटेल जानना चाहते हैं तो हमें इन नंबर्स पर कॉल करें। ये टाइम मैनेजमेंट की डायरी का सहारा लिया जाता है आपको चेकआउट करने के लिए, आपको आंसर राइटिंग की कॉपीज़ वगैरह भी मिलती हैं, तो एक बार आप पता कर लें फ़ोन पर इसके बारे में। और अब आज का क्वेश्चन देखते हैं, सलिकॉर्निया न्यूज़ में था, ये क्या है आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। सलिकॉर्निया काफ़ी डिटेल में डिस्कशन किया था हम लोगों ने। और लास्ट डे के क्वेश्चन का आंसर जो स्टूडेंट पुलिस कैडेट प्रोग्राम को लेकर के था, इसका आंसर है ओनली वन। सेकंड स्टेटमेंट में अर्बन एरिया लिखा हुआ है, यहाँ पे रूरल एरियाज में भी इसको प्रपोज किया जा रहा है। तो जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, चाहे वो शहरी क्षेत्र में हो या फिर वो रूरल एरियाज में हो, गाँव में हो, वहाँ दोनों जगह पर इस कैडेट प्रोग्राम को चलाया जाएगा।
ठीक है, तो thank you very much for being with me है वॉचिंग डिस्कशन। एंड मैं फिर से सॉरी बोल रही हूँ कि थोड़ा सा सिस्टम ख़राब होने की वजह से ही डिस्कशन अपलोड नहीं हो पाया था फ्रेंड्स। और यकीन मानिए हमारा इंटेंशन बहुत सही होता है, हम लोग कोशिश करते हैं कि हम टाइम पे वीडियोस को अपलोड कर पाएँ और हमने ऐसा किया भी है। एंड आई प्रॉमिस कि आगे से ऐसी कोई गलती नहीं होने वाली है। हम लोग कोशिश करेंगे कि टाइम पर रहें, टाइम पे आप तक वीडियो पहुंच जाए। और इतना यकीन मानिए कि जितने भी न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं बहुत ही रेलेवेंट होते हैं और ये हमारे अपने स्टूडेंट्स के लिए भी होते हैं, जो हमारे क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो लोग इसको ही फॉलो करते हैं। तो इसमें आप बिल्कुल शक मत कीजिए कि हमारा जो ये प्रोग्राम है ये बेनिफिशियल होगा कि नहीं होगा। हाँ, मैं इतना तो शायद समझ पा रही हूँ कि बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता नहीं चला है, शायद इस वजह से व्यूज़ थोड़े से कम होते हैं, बट हम लोग निरंतर प्रयास करते रहेंगे कि आप तक हमारा वीडियो पहुँचे और आपको इससे मैक्सिमम बेनिफिट हो जाए। तो thank you very much, thank you for watching discussion.